नमस्कार दोस्तो मैं सूरेश कुमार जानेते हैं आजकी बड़ी खबरों के साथ सोनेवाचानदी के भाव सरकार का बड़ा एलान पेट्रोल हो सकता है 10 रुपय सस्था जानिये क्या है सरकार की नई योजना पेट्रोल के दाम जल्ध ही 10 रुपय तक गढ़ सकते हैं दर असल सरकार आपकी गाड़ी मेथेनोल से चलाने की तयारी में है सुत्रों के मुदाबिक निती आयोक की निगरानी में इसका ट्रायल पूरे में जोरो सोरों से चल रहा है निती आयोग की देख रेक में सरकार देश भर में 15 फिस्दी मेथेनोल मिला हुआ पेटरोल लाने की तयारी कर चुकी है यही नहीं गाडियों का ट्रायल भी जोर सोर से सुरू हो गया है इस पूरी कवायज से पेटरोल के दाम 10 रुपे तक घट सकते हैं आपको बता दें कि मेथेनोल कोईले से बनता है पिलहाल पेटरोल डीजल में एथेनोल मिलाया जाता है इसे गन्ने से बनाया जाता है जिसकी लागत प्रती लिटर 45 रुपे आती है वही मेथेनोल की लागत 20 रुपे प्रती लिटर है एथेनोल के मुकाबले मेथेनोल काफी सस्ता है मेथेनोल के इस्तेमाल से परदूसन घटेगा अगली बड़ी कबर है इस योजना के धहत आपके खाते में पेसे भेजेगी मौदी सरकार करने जा रही है बड़ा एलान केंदर सरकार देश भर में किसानों के लिए एक खास स्किम लागू करने की तैयारी में है के अंदर सरकार देश भर के किसानों को एक बड़ा तोफा देने की तयारी कर रही है सुत्रों से मिली जानकारी के मताबिक LPG सबसीडी की तर्च पर फर्टिलाइजर सेक्टर में भी सबसीडी मोडल लागू करने की परकिर्या तेज हो गई है सुत्रों ने बताया कि फर्टिलाइजर सेक्टर में भी डारेक्ट बेनिफिट ट्रांस मोडल लागू करने के लिए रास्ता साफ हो गया है सरकार ने अगले चार महिने में फर्टिलाइजर सबसीडी के रकम सीधे किसानों के खातु में पहुंचाने का लक्षा किया है फर्टिलाइजर मंत्राले डीबीटी के लिए पीम किसान योजना के आंकडों का इस्तेमाल करेगा पीम किसान योजना में किसान की जमीन के साथ बैंक डीटेल्स भी सरकार के पास उपलब्द है हर्टिलाईजर मंत्रालया ने एगरीकल्चर मंत्रालया के साथ मिलकर परकिरिया सुरू कर दी है अस्ट्रेलिया को रोन्द कर भारत ने सिर्यज पर किया कबजा रोहित सर्मा की सतक्या और कप्तान विराट कोहली की अर्द सतक्या पारी के दम पर टीम इंडिया ने तीसरे और आखिरी वंडे मेच में ऐस्टेलिया को साथ विकेट से हरा दिया इसी के साथ भारत ने दो एक से सिरीज पर कबजा कर लिया भारत ने ऐस्ट्रेलिया के लक्षे 286 रन को 47 और और तीन गेंदों में तीन विकेट पर 289 रन बना कर पूरा कर लिया भारत की जीत में रोहित सर्मा 119 रन और कपतां विराट कोहली 89 रन की बड़ी बुमी का रही र मुशला धर बारिश देश की राजदानी दिल्ली एंसियार समयत पूरा उत्तर भारत एक बार फिर कड़ाकी की ठंड के चपेट में हैं वहीं जम्मू कस्मीर हिमाचल परदेश पंजाब हर्याना उत्तर परदेश और उत्राखन सहित कई राज्यों में ठंड और सित लहर ए मुशला विभाग के अनुसार 21 और 22 जनुरी को देश के कई हिसों में बारिस और बर्फबारी हो सकती है यूपी के उत्री भागों पर एक चकरवाती हवाओं का ख्षेतर अभी भी बना हुआ है मध्य परदेश होते हुए माराश्र तक इस सिस्टम से एक ट्रफ सकी रहे है एक चकरवाती हवाओं का ख्षेतर पूर्वी मध्य परदेश और इस से सटे 36 गड़ के भागों पर भी दिखाई दे रहा है वहीं एक अन्य चकरवाती सिस्टम पस्चिमी असम पर बना हुआ है तेलंगाना आंधर परदेश, तमिलनाडू, लक्सदीप, बिहार, साथ बुंदाबांदी होने के आसार बने हुए हैं सोना चांदी से जुड़ी अगली बड़ी खबर है आज दिली सराफा बाजार में सोने के भाव में 32 रुपे की तेजी देखी गई वहीं चांदी के दाम 116 रुपे 30 ग्राम तेज हुए सोने के रेट बढ़ने की वज़े । डोलर के मुकाबले रुपे का कमजोर होना बताया है वहीं अब जान लेते हैं अंतराश्रे बाजार में सोने के भाव क्या रहे। वहीं आप जान लेते हैं भारतिय बाजारों में सोनेवा चांदी के भाव क्या रहे इस से पहले रोजाना सोनेवा चांदी का भाव जानने के लिए इस चैनल को लाइक वा सब्सक्राइब करना मत बूलना साथ में बेल आइकन भी प्लेस करना जिससे आपको रोजाना रुपई और एक किलो का बाट िनसार पांसो रुपई रहा वहीं अब जान लेते हैं टूडे 24 के रेड सोने के भाव मैं चोवीस के रेड सोना एक ग्राम का रेड थीन हजा नोसो 8 ग्राम का रेट 31,608 रुपए 10 ग्राम का रेट 49,510 रुपए और 100 ग्राम का रेट 3,95,100 रुपए रहा वहीं अब जान लेते हैं टूड़े 22 के रेट सोने के भाव इससे पहले लाइक बटन प्रेस करना मत भूलना आज 22 के रेट सोना 1 ग्राम का रेट 38,51 रुपए 8 ग्राम का रेट 30,808 रुपए 10 ग्राम का रेट 38,510 रुपए और 100 ग्राम का रेट 3,85,100 रुपए रहा